सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की video उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो फिलहाल ट्वेल्थ क्लास के अंदर है और आने वाले टाइम के अंदर अपना CUET एंट्रेंस टेस्ट देने वाले हैं। तो आज की इस video के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं ईयर 2023 के अंदर CUET के GENERAL TEST का जो आपका सिलेबस रहने वाला है वो एग्जैक्टली क्या रहने वाला है। देखिए, अब बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिनको एग्जैक्टली नहीं पता होगा यार GENERAL TEST क्या होता है, डोमेन्स क्या होते हैं, लैंग्वेज क्या है उसके अंदर CUET के अंदर। तो देखिए, बेसिकली CUET के अंदर तीन अलग अलग सेक्शंस होते हैं, जिसके अंदर एक लैंग्वेज होती है, इसके अलावा आपके डोमेन्स होते हैं जो आपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़े होते हैं, इसके अलावा आपका GENERAL TEST होता है जिसके अंदर एप्टीट्यूड का सेक्शन आता है। तो आज की इस video के अंदर हम लोग GENERAL TEST के बारे में ही बात करने वाले हैं कि आपका एग्जैक्ट सिलेबस क्या होने वाला है GENERAL TEST का, राइट। और जो डोमेन्स है और जो लैंग्वेज है उसकी video हम लोग अलग बनाने वाले हैं, तो इसी चैनल पर आपको वीडियोस भी मिलने वाली है। video शुरू करने से पहले छोटी सी जानकारी और आप सुन लीजिए, उसके बाद हम लोग video के अंदर बहुत डिटेल में बात करेंगे कि अगर आप प्रिपरेशन भी करना चाहते हैं भाई CUET के लिए, चाहे आप डोमेन्स प्रिपेयर कर रहे हो, लैंग्वेज प्रिपेयर कर रहे हो, या फिर आप GENERAL TEST कर रहे हो, या फिर आप कॉम्बो कर रहे हो तीनों का ही, तो हम लोग आपकी कंप्लीट preparation भी करवाते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप सिर्फ एक हेलो सेंड कर दीजिएगा व्हाट्सएप पर, हम लोग आपको कोर्स की डिटेल्स एंड demo videos वहां पर सेंड कर देंगे। एंड अगर आपको demo भाई, videos भाई सही लगे तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा, और अगर आपको demo videos सही ना लगे तो आप बिल्कुल भी ज्वाइन मत करना। लेकिन हाँ, demo videos देखने का कोई पैसा नहीं लगने वाला है, आप demo videos आराम से देखो, टीचर किस तरह से पढ़ा रहे हैं उसको आप देखिए, और अगर आपको सही लगता है तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा, राइट। इसी साथ साथ देखिए हमारे टीचर जो है भाई वो भी बहुत ही टॉप इंस्टीट्यूट से पढ़े हुए हैं, तो आप टीचर्स की क्वालिफिकेशंस वगैरह भी देख सकते हो। इसके अलावा हमारे जो रिजल्ट्स आए थे भाई ईयर 2022 के CUET के, वो रिजल्ट्स भी आप देख सकते हैं कितने सारे स्टूडेंट्स के 100 परसेंटाइल आए थे। तो सब चीज़ें एक बार वेरीफाई करने के बाद, हर चीज़ देखने के बाद तब आप एनरोल कीजिएगा और शांति से एनरोल कीजिएगा, राइट। जब आपको लगे कि हाँ अब एनरोल कर लेना चाहिए, आप एनरोल कर सकते हैं। सो व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है। चलिए बात करते हैं हमारे सिलेबस के बारे में, हमारे एग्जाम पैटर्न के बारे में, खासकर GENERAL TEST की। तो अभी आपको लैपटॉप की स्क्रीन दिखने वाली है जिसमें मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं, तो आपको अच्छी तरह से चीज़ों को देखना है, अच्छी तरह से चीज़ों को समझना है।
तो चलिए हम लोग बात करते हैं कि किस तरह से आपको अपना जो एग्जैक्ट सिलेबस है भाई GENERAL TEST का आपको देखना है। सबसे पहले आपको देखो जो CUET की वेबसाइट है cuet.samarth.ac.in, ये आपको ओपन करनी है। जैसे आप ये वेबसाइट ओपन करोगे, और हाँ देखिए ये जो वेबसाइट है भाई ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहीं पर आपको सब चीज़ें मिलने वाली हैं। जैसे आप ये वेबसाइट ओपन करोगे cuet.samarth.ac.in, आपको यहाँ पर सिलेबस के टैब के ऊपर आ जाना है। सिलेबस का आपको दिख रहा होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे ये सारे के जो विंडो है वो आपको ओपन मिल जाएगी, ये सारे के सारे ऑप्शन आपको दिख जाएंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको GENERAL TEST पर आ जाना है, लिखा हुआ है GENERAL TEST। फिर आपको यहाँ पर व्यू एंड डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे ये पेज आपका जो है ओपन हो जाएगा GENERAL TEST का। इसके अंदर सिर्फ एक ही पेज है और सिर्फ और सिर्फ यही इन्फॉर्मेशन एक लिखी हुई है जो आपको फिलहाल स्क्रीन पर दिख रही है। अब आप कहोगे कि यार इस इन्फॉर्मेशन के बेसिस पर हमें क्या पता चलेगा कि हमारा सिलेबस क्या है। ये तो एक एग्जाम पैटर्न दिया गया है कि इस एग्जाम पैटर्न के अंदर क्या क्या चीज़ें हमारी आने वाली है GENERAL TEST के अंदर। तो देखिए यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है, आपकी जनरल नॉलेज है, करंट अफेयर है, जनरल मेंटल एबिलिटी है, न्यूमेरिकल एबिलिटी है, इसके अलावा क्वांटिटेटिव रीजनिंग है जिसके अंदर आपका बेसिक मैथ्स आता है, अर्थमेटिक है, अलजेब्रा है, ज्योमेट्री है, ये सब चीज़ें आएंगी। इसके अलावा आपके लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग यहाँ पर लिखी हुई है, राइट।
अब ये तो हो गया आपका एग्जाम पैटर्न कि भाई एग्जाम के अंदर क्या क्या चीज़ें आने वाली है। यहाँ पर देखो लिखा भी हुआ है कि कितने क्वेश्चंस होंगे, 75 क्वेश्चंस होंगे और कितना आपको टाइम मिलने वाला है, ये सब लिखा हुआ है इसके अंदर। 75 में से आपको 60 अटेम्प्ट करने होंगे, ये इसके अंदर लिखा हुआ है। अब हम आ जाते हैं भाई सिलेबस के ऊपर कि सिलेबस क्या आएगा भाई जनरल टेस्ट जीके के अंदर, करंट अफेयर्स के अंदर क्या सिलेबस होता है। तो देखिए जो भी पूरा का पूरा सिलेबस होगा आपको कवर करना पड़ेगा। अगर आपको ये बोलता है कि भाई तुम ना ये चीज़ें कर लेना, तुम यहाँ मतलब मान लीजिए जैसे कि मैं बात करूँ क्वांट्स की, अर्थमेटिक की, तो कोई आपको कहेगी तुम्हें काम करना स्पीड टाइम डिस्टेंस कर लेना, इसके अलावा तुम कुछ मत करना। तो अगर आपको कोई इस तरह की सजेशन देता है तो आप समझ लोगे यार वो आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा है। आपको पूरा का पूरा जो क्वांट्स है जो दिया गया है, अर्थमेटिक है, अलजेब्रा, वो सब कुछ आपको करना ही पड़ेगा पूरा का पूरा कवर। अब वो किस तरह से आपको करना है मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर अगर आपको देखोगे तो यहाँ पर देखो सिलेबस मैंने यहाँ पर निकाला हुआ है। मान लीजिए जैसे कि जनरल नॉलेज की हम बात करें, जीके की हम बात करें, तो जीके के अंदर आप देख सकते हो क्या क्या चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है। सबसे पहले देखो history, political science, geography, art and culture, या फिर बुक्स हो गए, ऑथर्स हो गई, इन्वेंशंस हो गई, जितनी भी जो आपकी जीके है, स्टैटिक जीके जो कभी चेंज नहीं होती है, वो आपको सारी की सारी कर लेनी है। लेकिन हाँ, यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, आपको बेसिकली जो ऊपर ऊपर जो चीज़ें हैं वो आपको याद करनी है, क्योंकि स्टैटिक जीके जो है भाई उसका कोई भी अंत नहीं है। ऐसा नहीं कि आप उसको एक बार में याद कर सकते हो, राइट। तो जो भी बेसिक चीज़ें होती है भाई हर चीज़ की, वो आपको सारी सारी कर लेनी है। बुक्स है, ऑथर्स है, इकोनॉमी है, इसके अलावा अवार्ड्स हो गए, वर्ल्ड हिस्ट्री हो गई, इसके अलावा आपकी ज्योग्राफी हो गई, आर्ट एंड कल्चर हो गया, जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको कर लेनी है सारी की सारी, राइट। हमारे कोर्स के अंदर भी हम लोग प्रोवाइड करते हैं। देन इसके बाद आपको करंट जीके पर आना है, जो कि काफ़ी करंट अफेयर है, वहाँ पर लिखा हुआ है। तो करंट अफेयर्स आप एक काम करना भाई, जिस टाइम आपका एग्जाम है उससे लेकर के एक साल पहले पहले तक के आपके जो करंट अफेयर्स है वो आपको कंप्लीट कर लेने हैं। और करंट अफेयर्स बेसिकली किस चीज़ पर होते हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के हो गए, इकोनॉमी हो गई, इंटरनेशनल अफेयर्स हो गए, कंट्रीज हो गई, करेंसीज हो गई, मॉनेटरी एंड फिजिकल पॉलिसीज हैं, या फिर मंथली आपकी जीके है, वो सारी सारी जो चीज़ें हैं वो आपको इसके अंदर करंट जीके के अंदर कवर करनी है, राइट। अब इसके बाद हम लोग आ जाते हैं आपके लॉजिकल रीजनिंग पर। आपने लॉजिकल रीजनिंग का देखा होगा पार्ट, वहाँ पर एनालिटिकल रीजनिंग वगैरह लॉजिकल रीजनिंग लिखी हुई थी। तो देखिए यहाँ पर आपका जो बेसिक एलआरडीआई है वो आपका आएगा। तो एलआर सेक्शन के अंदर देखो आपको पता होगा अल्फाबेट टेस्ट है, ब्लड रिलेशंस है, कैलेंडर्स है, क्लॉक्स है, कोडिंग डिकोडिंग है, डाइसिस है, डायरेक्शन क्यूब्स। तो ये जो चीज़ें हैं बेसिक एलआर के अंदर आती है, आपको ये सारी सारी कर लेनी है। इसके अलावा एडवांस एलआर भी है, जिसके अंदर आपका देखो लीनियर अरेंजमेंट वगैरह हो गई, या फिर न्यूमेरिकल जो लॉजिक है वो हो गया। लेकिन मुझे लगता है कि CUET के लेवल पे आपको बेसिक एलआर जो है भाई वो तो आपका डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया तरीके से होना चाहिए। अगर आपका मन कर रहा है एडवांस एलआर करने का तो वो भी आप कर सकते हो, वो भी आपके लिए एक बेनिफिट ही रहने वाला है, राइट। तो आप बेसिक एलआर तो पक्का कर लीजिएगा और एडवांस एलआर को भी थोड़ा बहुत देख लीजिएगा। इसके अलावा देखिए डीआई जो है उसके अंदर से भी चीज़ें आ सकती हैं, तो डीआई भी आप कर सकते हैं। बहुत बड़ा और वास्ट सिलेबस इसका नहीं है, आप आराम से पाँच सात टॉपिक जो आप डीआई के भी कर सकते हैं, डेटा इंटरप्रिटेशन के। इसके बाद हम आ जाते हैं क्वांट्स पे। तो देखिए आपको पता होगा यार क्वांट्स के अंदर बेसिकली क्या चीज़ें वहाँ पर लिखी हुई थी, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर आएंगी। तो देखो मैं फिर से एक बार सिलेबस ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो देखो क्वांट्स के अंदर क्या लिखा हुआ है, क्वांटिटेटिव रीजनिंग लिखी हुई है। यहाँ पर देखो आप देख सकते हो बेसिक मैथ्स कॉन्सेप्ट लिखे हुए हैं, अर्थमेटिक है और एल्जेब्रा है, ज्योमेट्री है, या फिर आपका मेंसुरेशन है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो फिर स्टैटिक टोटल ग्रेड एट लिखा हुआ है, स्टैटिक जो आपकी होती है, स्टैटिस्टिक्स जिसको बोल सकते हो, वो चीज़ें हैं। तो इसके अंदर अगर मैं बात करूँ तो देखो ये आपका सिलेबस है। अब यहाँ पर जो क्वांट्स है उसके अंदर से आप हायर मैथ्स हटा दीजिए। हायर मैथ्स बेसिकली आपका मैथ्स क्लास ट्वेल्थ क्लास का डोमेन हो गया, इसको आप हटा दीजिए, राइट।
इस मतलब ये आपको देना पड़ेगा अगर आप Delhi university में एडमिशन ले रहे हो बीबीए के लिए, लेकिन ये आपको डोमेन्स में देना है, आपको इसके अंदर नहीं आएगा, आपका क्वांट जो आपका GENERAL TEST होगा उसके अंदर ये नहीं आएगा, राइट। तो यहाँ पर देखिए अर्थमेटिक के अंदर आपका क्या क्या चीज़ें आएंगी, स्पीड मैथ्स यानी कि आपकी जो वैदिक मैथ है किस तरह आपको अपनी स्पीड बिल्डअप करनी है वो आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा मतलब ये हमारा पहला जो लेक्चर है वो होता है स्पीड मैथ्स का, जो हम प्रिपेयर करवाते हैं स्टूडेंट्स को। इसके अलावा देखिए टाइम एंड वर्क है, पाइप एंड सिस्टम है, एवरेजेस है, परसेंटेजेस है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन है। अब ये इंटरलिंक्ड सारे सारे टॉपिक्स है, एवरेजेस हो गए, परसेंटेजेस हो गए, रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, या फिर आप प्रॉफिट एंड लॉस भी लगा सकते हो, इंटरलिंक्ड है, राइट। अगर आप मान लीजिए एवरेजेस को अच्छे से करते हो, परसेंटेजेस को अच्छे से करते हो, आप बाकी जो टॉपिक्स है वो भी आप अच्छे से कर पाओगे। इसके अलावा मिक्सचर एंड एलिगेशन हो गए, या फिर आप सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, टाइम स्पीड डिस्टेंस है, तो ये जो चीज़ें हैं ये आपकी अर्थमेटिक के अंदर आती है। इसके अलावा देखिए नंबर सिस्टम है, ज्योमेट्री है, एल्जेब्रा है, तो ये आपको सारा का सारा कर लेना है, इसको आपको नहीं छोड़ना है। जो भी उसके अंदर लिखा हुआ था उसके अंदर बेसिकली क्या लिखा हुआ था, अर्थमेटिक था, नंबर सिस्टम भी आप कर लीजिएगा। इसके अलावा ज्योमेट्री था, एल्जेब्रा था, ये आपको चीज़ें करनी है, राइट। हायर मैथ्स को आप छोड़ दीजिएगा, हायर मैथ्स जो है वो आपके बेसिकली इसके अंदर नहीं आने वाला है। बेसिक जो क्वांट्स होगा टेंथ क्लास तक का वही आपको क्वांट्स देखने को यहाँ पर मिलेगा। अगर आपको कोई ये बोलता है कि यार एक काम करना भाई, तू अर्थमेटिक के अंदर से ना स्पीड मैथ्स तो कर लेना, लेकिन ना ये जो एवरेज एंड परसेंटेज है इसको मत करना, इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर कोई आपको ऐसा बोलता है तो आपको बेवकूफ़ बना रहा है, क्योंकि किसी को भी नहीं पता भाई कहाँ से क्या आएगा। अगर अर्थमेटिक लिखा है तो आपको कंप्लीट जो अर्थमेटिक है वो पूरा का पूरा पढ़ाई करनी होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि यार आप एक टॉपिक कर लो दूसरा टॉपिक मत करो, तो इस तरह से काम आपका बिल्कुल भी नहीं चलने वाला है, राइट। तो ये आपका जो GENERAL TEST है वो आपका पूरा पूरा सिलेबस होने वाला है जो आपको कवर करना ही करना पड़ेगा। इसके अलावा मतलब कोई चांस नहीं है भाई कि आप कोई टॉपिक छोड़ करके, कम करके, इधर उधर की बातें करके आप कुछ प्रिपेयर कर पाओगे। शॉर्टकट्स अगर आप लोगे तो आपका कभी भी एंट्रेंस क्रैक नहीं हो पाएगा। आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक ही पढ़ाई करनी पड़ेगी। और अगर आप अपने आप करना चाहते हो, सेल्फ स्टडी करना चाहते हो, वो भी आप कर सकते हो। हमारे साथ करना चाहते हो आप हमारे साथ भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है। आपको सिर्फ व्हाट्सएप पर एक हेलो सेंड करना है और आपको कोर्स की डिटेल्स एंड demo videos सारी की सारी प्रोवाइड कर दी जाएंगी और आप अपनी परफेक्ट प्रिपरेशन जो है वो कर पाएंगे अपने CUET के लिए, राइट। सो मिलते हैं नेक्स्ट video के अंदर, तब तक के लिए bye bye and tata. And I hope आपके लिए आज की video काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही होगी, काफ़ी सारी चीज़ें आपको समझ आई होंगी आज की इस video से।